तो दोस्तों, अभी मैं आपसे इस वीडियो में BBA computer applications course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि BBA computer applications का कोर्स आखिर क्या होता है, इसमें किस प्रकार के सब्जेक्ट होते हैं, यह जो कोर्स है वो कितने वर्ष का कोर्स होता है, इस कोर्स का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। और अंत में दोस्तों मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप BBA computer applications का कोर्स पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो यह सारी बातें आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे BBA computer applications course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। दोस्तों अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि BBA computer applications का कोर्स आखिर क्या होता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि BBA computer application course एक फुल टाइम कोर्स है और इस कोर्स को जो स्टूडेंट्स होते हैं वो 12th की क्लास को पास करने के बाद कर सकते हैं। इस कोर्स में आपको कंप्यूटर एप्लीकेशंस के बारे में आपको जानकारी दी जाती है, जिसके चलते आप IT की जो इंडस्ट्री होती है वहां पर जाकर आप काम कर सकते हो। तो आज के टाइम में कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो कंप्यूटर एप्लीकेशंस का कोर्स करने में ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं, जिसके चलते आपको कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज मिल जाती है और इसी के साथ जो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर होते हैं उसकी भी आपको नॉलेज मिल जाती है। इस कोर्स को करने के बाद आप किसी लैब में टेक्नीशियन का रोल भी अदा कर सकते हो। तो इस कोर्स के माध्यम से जो जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं। अभी मैं आपसे कोर्स ड्यूरेशन के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि BBA computer application का कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि BBA computer applications का कोर्स 3 वर्ष का कोर्स होता है और इस कोर्स में आप सेमेस्टर सिस्टम के बेस के ऊपर आप इस कोर्स को पूरा करते हो। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप BBA computer applications का कोर्स पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप सॉफ्टवेयर डेवलपर बन सकते हो, आप सिस्टम प्रोग्रामर भी बन सकते हो, इसके अलावा आप वेब डिज़ाइनर भी बन सकते हो, आप अच्छी-अच्छी वेबसाइट्स को भी डिज़ाइन कर सकते हो। अभी आपसे मैं सब्जेक्ट डिस्कस करने वाला हूं कि BBA computer applications course में आप किस प्रकार के सब्जेक्ट आप स्टडी कर सकते हो। तो इस कोर्स में आप business communication, financial accounting, principles of management, organisational behaviour, business mathematics, software engineering etcetera subject आप इस कोर्स के दौरान स्टडी कर सकते हो। थ्योरी के साथ साथ आपको प्रैक्टिकल की नॉलेज भी BBA computer applications course में भी दी जाती है ताकि आप ज़्यादा एडवांस नॉलेज हासिल कर सको।
अभी मैं आपसे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और एडमिशन प्रोसेस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि आप इस कोर्स में किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इसकी एलिजिबिलिटी है कि अगर आपको BBA computer applications course में एडमिशन लेना है तो इसके लिए दोस्तों जो 12th की क्लास है वो आपको पास करनी होगी। और अगर बात करें एडमिशन प्रोसेस की तो सिंपली 12th की क्लास को पास करने के बाद आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। अगर आपका एंट्रेंस एग्जाम क्लियर हो जाता है आपको कॉलेज या यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल जाएगा। लेकिन अगर आप एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना चाहते फिर भी आप किसी प्राइवेट कॉलेज में डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे BBA computer applications course के बारे में मैंने आपसे इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपका जो डाउट होगा इस कोर्स के रिगार्डिंग वो क्लियर हो चुका होगा। लेकिन फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में काफ़ी कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।